जय भोलेनाथ। आज हम षटकर्म के विषय में बात करेंगे। षटकर्म यानी कि वशीकरण, आकर्षण, उच्चाटन, स्थम्भन, मोहन, मारण, ये छह कर्मों को शास्त्र में षटकर्म कहते हैं। साधक को मंत्र तंत्रादि का प्रयोग करने से पूर्व किसी ज्ञानी गुरु के चरणों में बैठकर उनसे समस्त क्रियाओं के बारे में पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर लेना चाहिए। उसके पश्चात ही प्रबल श्रद्धा और आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ना चाहिए। प्रातःकाल शैया त्याग कर नित्य क्रम से निवृत्त होकर एकांत स्थान में जा बैठे और किसी भी Vanaspati की तंत्र में उपयोगिता है तो उसे विधिवत मंत्र द्वारा लेकर प्रयोग में लेना चाहिए। मंत्र बिना लाई हुई Vanaspati काष्ठ यानी कि लकड़े के समान है। एकांत निर्जन वन में स्थित Vanaspati कार्य में सिद्धि देती है। वाव, कुआं, मार्ग के आसपास उगी हुई Vanaspati, देवालय के आसपास स्मशान में उत्पन्न Vanaspati कभी सिद्धि नहीं देती है, इसीलिए उसका त्याग करना चाहिए। जल से गली हुई, अग्नि में जली हुई और अकाल में उत्पन्न हुई Vanaspati भी थोड़ी और अधिक औषधि भी सिद्धि नहीं देती है। सुबह में प्रातःकाल उठकर स्नान करके शिव जी की पूजा करने के बाद सूर्योदय से पहले Vanaspati या किसी भी औषधि को ग्रहण करना चाहिए। Vanaspati या उसके मूल लेने की विधि इस प्रकार है। किसी भी Vanaspati के जड़ के पास जाके दिया बत्ती करो, सामान्य पूजा करो और मंत्र बोलो, ओम वैतालाश्च पिशाचाश्च राक्षसाश्च सरीसृपाः अपसर्पन्तु ते सर्वे वृक्षादस्माच्छी वाग्नया। इस मंत्र का सात बार उच्चारण करना चाहिए। अगर ये मंत्र आपसे नहीं बोला जा रहा है तो सीधे सीधा अपनी भाषा में प्रणाम करके भाषांतर बोलिए। हे वैताल, पिचास, राक्षस, सरीसृप, शिव जी की आज्ञा से इस वृक्ष से और उसके मूल से आप सब दूर हो जाओ। फिर प्रणाम करके सामान्य पूजा करके बोलो, हे वनस्पति, आप अमृत से उत्पन्न हुई हो, ब्रह्म वीर्य को बढ़ाने वाली हो, आयु और बल मुझे दो और मेरी रक्षा करो। जिस कारण वनस्पति को खोदकर प्रयोग में लिया था, मैं उसी प्रकार तुमको खनन करता हूँ। आपका बल और तेज उखाड़ने से कम न हो। हे कल्याणकारी वनस्पति, मेरा कार्य सिद्ध करो। फिर मेरी सिद्धि के बाद तुम्हारा स्वर्ग में गमन होगा। ब्रह्मा, विष्णु, भृगु और इंद्र ने भी जिस कारण वनस्पति को खोदकर प्रयोग में लिया था, उसी प्रकार मैं तुमको भी खनन करता हूँ। मंत्र इस प्रकार है। ओम ह्रीं चंडे होम फट स्वाहा। ये मंत्र रविवार के दिन पुष्य नक्षत्र योग में संपूर्ण औषधि उखाड़ने के लिए हैं। तो जिस दिन रवि पुष्य नक्षत्र है, उसी दिन आप वनस्पति को आमंत्रण करें और दूसरे दिन सुबह में सूर्योदय से पूर्व उसे खनन करें। ओम ह्रीं क्षौम फट स्वाहा। इस मंत्र को बोलकर मूल का छेदन करें। ओम वन डंडे महादंडाय स्वाहा और ओम सुद्री कपाल मालिनी स्वाहा। दोनों में से कोई भी एक मंत्र या दोनों मंत्र का उच्चारण सात सात बार करना होगा। इस क्रिया से किसी भी वनस्पति का मूल, डाली या किसी भी डाली के ऊपर पैदा हुआ वंदा, उसको उखाड़ने के लिए यह विधि करनी बहुत ज़रूरी है। किसी भी प्रकार का षटकर्म करने से पहले साधक को पहले से बहुत सोच समझ के आगे बढ़ना चाहिए। षटकर्म के प्रयोग में देवी, दिशा, ऋतु, रंग, दिन, आसन और बहुत सारे विषय में आपको पहले से ज्ञान हासिल करना होगा। शांति कर्म की देवी रति है। ईशान कोण के और आपको मुंह रखना है। हेमंत ऋतु होना चाहिए, रंग सफ़ेद होना चाहिए, दिन गुरुवार होना चाहिए और आसन सुखासन होना चाहिए।
वशीकरण की देवी सरस्वती है। उत्तर दिशा में मुंह करके बैठना है। वसंत ऋतु है, लाल रंग है, सोमवार का दिन है और भद्रासन में बैठना है। स्थम्भन के लिए लक्ष्मी देवी पूर्व दिशा, शिशिर ऋतु, पीला रंग, गुरुवार और पद्मासन में बैठना होगा। विद्वेषण कर्म के लिए ज्येष्ठा देवी, नैऋत्य कोण, ग्रीष्म ऋतु, लाल रंग, शनिवार और कुकुटासन में बैठना होगा। उच्चाटन के लिए दुर्गा देवी, वायव्य दिशा, वर्षा ऋतु, धूम्र रंग, मंगलवार और अर्धस्वस्तिकासन में बैठना होगा। मारण के लिए माता भद्रकाली, आग्नेय दिशा, शरद ऋतु, काला रंग, शनिवार और विकटासन में बैठना होगा। षटकर्म प्रयोग के अनुसार पृथक पृथक हवन सामग्री लगती है। साधक को चाहिए कि प्रयोग करने से पहले उसे शांति कर्म के लिए दूध, घी, तिल, आम की लकड़ी, आम के पत्ते, पुष्टि कर्म के लिए घी, दही, बेलपत्र, पुष्प, चंदन, जौ, काले तिल और घर में जो सबूत दाने हैं अनाज के, उसको आप मिला सकते हो। आकर्षण प्रयोग में चिरौंजी, तिल, वशीकरण के अंदर नमक, ठोस नमक चाहिए और राई चाहिए। उच्चाटन में काग पंख घी में डुबोकर और धतूरे के बीज मिलाकर और मारण के अंदर विष, रक्त और धतूरे के बीज मिलाकर हवन करना चाहिए। शांति कर्म करने से रोग और ग्रहों का अनिष्टकारी प्रभाव दूर कर सकते हैं। वशीकरण से किसी भी स्त्री पुरुष या किसी भी जीव को अपनी इच्छा अनुसार कार्य करवा सकते हैं। स्थम्भन के अंदर जीवधारियों की गति को अवरोध किया जाता है। विद्वेषण के अंदर दो प्रियजनों के बीच परस्पर मित्रता और स्नेह नष्ट किया जाता है। उच्चाटन में किसी भी कर्म करने वाले जीवधारियों को इच्छा शक्ति से अशांति उचाट उत्पन्न की जाती है। मारण में किसी भी जीवधारी को प्राणांत की शिक्षा दे सकते हैं। विद्वेषण की देवी ज्येष्ठा है और उच्चाटन की देवी दुर्गा है और मारण की देवी भद्रकाली है। षटकर्म के प्रयोग के अंदर सबसे पहले ऋतु और तिथि का विचार करना चाहिए। सप्तमी को वशीकरण कर्म करें, तीज तेरस को आकर्षण कर्म करें, बीज और छठ को उच्चाटन कर्म करें। चौथ, चौदस, पड़वा को स्थम्भन कर्म करें। नवमी और अष्टमी को मोहन कर्म करें। एकादशी और द्वादशी को मारण कर सकते हैं। पंचमी और पूर्णमासी को भी मारण कर्म किया जा सकता है। ये सभी विद्याओं की प्रसिद्धि निमित्त है। उसके वार शुक्रवार लक्ष्मी, शनिवार वशीकरण, रविवार मारण, बुधवार उच्चाटन और मंगलवार विद्वेषण करने से शुभ फल मिलते हैं। षटकर्म के अंदर स्थम्भन, मोहन और उत्तम वशीकरण महेंद्र और वारुण मंडल में अगर किया जाता है तो वो सिद्धि देने वाले होते हैं। विद्वेषण और उच्चाटन अग्नि और वायु के योग में अर्थात इन तत्वों के उदय में करें तो आपको सिद्धि प्राप्त हो सकती है। अगर नक्षत्र का विचार किया जाए तो ज्येष्ठा, उत्तराषाढ़ा, अनुराधा, रोहिणी या महेंद्र मंडल में स्थित हुए कर्म वृद्धि को देने वाले हैं। उत्तर भाद्रपद, मूल, शतभिषा, पूर्व भाद्रपद, आश्लेषा यह वारुण मंडल में मध्यचारी कराते हैं और इसी प्रकार पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र को उक्त कार्य सिद्धि को देने वाला कहा गया है। स्वाति, हस्त, मृगशीर्ष, चित्रा, उत्तरा फाल्गुनी, पुष्य, पुनर्वसु ये नक्षत्र अग्निमंडल के हैं। अश्विनी, भरणी, आद्रा, धनिष्ठा, श्रवण, मघा, विशाखा, कृतिका, पूर्व फाल्गुनी, रेवती ये शुभ वायुमंडल में स्थित हुए हैं। वह उन कार्यों की सिद्धि देने वाला है। शांति, वशीकरण, स्थम्भन, उच्चाटन, विद्वेषण, मारण ये छह कर्म विद्वानों ने कहे हैं। वशीकरण और आकर्षण कर्म वसंत ऋतु में दो प्रहर के पहले किया जाता है। उसी समय वसंत ऋतु है। विद्वेषण का प्रयोग ग्रीष्म ऋतु में किया जाता है। मध्यान्ह में ग्रीष्म ऋतु को माना गया है। स्थम्भन कार्य करने के लिए वर्षा ऋतु में दिन के तीसरे प्रहर में वर्षा ऋतु को माना गया है। मारण शिशिर में प्रदोष काल में प्रदोष काल में शिशिर ऋतु माना गया है। शांति कर्म शरद ऋतु में और आधी रात को शरद ऋतु को माना गया है। हेमंत ऋतु में पुष्टि कर्म किया जा सकता है। हेमंत ऋतु को सूर्योदय से पूर्व पाँच घड़ी माना गया है।
एक दिन और एक रात्रि साठ घड़ी की होती है, जिसमें दस दस घड़ी में प्रत्येक ऋतु को विभक्त किया जाता है। एक घड़ी चौबीस मिनट की होती है। दस घड़ी के हिसाब से प्रत्येक ऋतु चार घंटे निम्न क्रम से रहे। सूर्योदय से चार घंटे वसंत ऋतु, फिर दस घड़ी में ग्रीष्म, तृतीय दस घड़ी में वर्षा, चतुर्थ दस घड़ी में शरद, पंचम दस घड़ी में हेमंत तथा षष्ठम दस घड़ी में शिशिर ऋतु मानी गई है। कोई कोई आचार्य ऐसा भी कहते हैं कि प्रांत काल वसंत ऋतु, मध्यान्ह में ग्रीष्म, दोपहर ढलने पर वर्षा, संध्या समय शिशिर, आधी रात को शरद और सूर्योदय से पूर्व हेमंत ऋतु को माना गया है। दिन का विचार करें तो शांति प्रयोग गुरुवार को, वशीकरण सोमवार को, स्थम्भन गुरुवार को, विद्वेषण कर्म शनिवार को, उच्चाटन मंगलवार को, मारण प्रयोग शनिवार से प्रारंभ करने से सिद्धि प्राप्त होती है। हमने आपको षटकर्म के विषय में थोड़ी बहुत जानकारी दी है। ज़्यादा जानकारी के लिए आपको मेरा संपर्क करना होगा, या तो किसी भी जानकार आदमी या आपके गुरु से आप ज़्यादा जानकारी हासिल करने के बाद ये सब प्रयोग कर सकते हैं। देखा गया है बहुत सालों से ये प्रयोग करते हैं, लेकिन उसको किसी भी प्रकार का परिणाम प्राप्त नहीं होता है। अगर आपको ये सब करने के बाद भी परिणाम हासिल नहीं होता है तो आप मेरा ज़रूर संपर्क करें। व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप कॉल मत करें, व्हाट्सएप मैसेज करें। देखा गया है कई लोग कमेंट के अंदर अपना फ़ोन नंबर लिखते हैं और संपर्क करने के लिए साधकों को विनती करते हैं, लेकिन मेरा नंबर स्क्रीन पर दिया हुआ है। मैं किसी से पैसा लेता नहीं हूँ और किसी भी प्रकार का कोई भी चार्ज मैं किसी को करता नहीं हूँ। इसीलिए कोई भी आदमी आपको पैसे की लेन देन में बात करे तो आपको ठगी न हो, वह ध्यान रखना है। और ऐसा करने से कुछ भी होता है तो मैं उसका जिम्मेवार नहीं हूँ। ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़रूर शेयर करें। जय भोलेनाथ।